अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज मैं बना रही थी पनीर, थोड़ा सा रखा हुआ था पनीर तो मैंने कहा पनीर बना लेती हूँ। और ये प्याज रखी हुई है, टमाटर रखे हुए हैं, तेल डाल दिया है थोड़ा सा मैंने अब इसमें एक चम्मच। और एक चम्मच तेल डालने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी प्याज, टमाटर को मैं थोड़ा तल लूँगी, थोड़ा हल्का तलूँगी पहले। ये गरम मसाला डाला थोड़ा, खड़ा धनिया है उसमें, तेज़पत्ता है, काली मिर्च है और लौंग है। और ये मैंने डाली प्याज। प्याज और ये हल्का हल्का तल कर इसको निकाल लेंगे और इसको पीस लेंगे। लाल मिर्च भी डालेंगे, हरी मिर्च भी डालेंगे। पाँच लाल मिर्च हैं, दो तीन हरी मिर्च डालेंगे इसमें। ये थोड़ा सा अदरक डाला हमने, लहसुन एक चम्मच लहसुन, एक चम्मच अदरक और ये तीन हरी मिर्च। इसको अच्छे से मिला लेंगे, हल्का हल्का तल लेंगे, ज़्यादा नहीं तलेंगे इसको। और फिर इसको निकाल के मिक्सर में कि जार में रखेंगे और फिर इसको पीस लेंगे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। कुछ था नहीं इस टाइम बनाने को, सबसे अच्छा लगा मुझे पनीर, थोड़ा सा रखा हुआ था पनीर तो मैंने उसी को बना लेती हूँ। अभी मैंने डाला तेल एक चम्मच। अब ये जो मैंने पीस लिया है जार में, अब इसको निकाल कर तलेंगे। ये मसाला निकाल लेंगे। इसमें डाला हमने थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, अदरक नहीं डालेंगे। और ये जो पीसा था वो डाल दिया है टमाटर और प्याज और जो मसाले थे वो सब डाल लिए हैं इसमें। इसको अच्छे से तल लेंगे। ये गरम मसाला डाला हमने, नमक डाला, नमक आप अंदाज से डाल सकते हैं। इसमें चार मिर्चें डाली हरी, शिमला मिर्च भी डालेंगे थोड़ी सी एक काट कर। ये हमने शिमला मिर्च डाली, एक शिमला मिर्च को काट कर हमने डाल दिया पीस पीस कर कर। और अब डालेंगे इसमें पनीर। पनीर थोड़ा ही था लेकिन मैंने बना लिया था क्योंकि मुझे खाना था। ये मैंने डाला इसमें कसूरी मेथी। इसको चलाएंगे, खोल कर देखेंगे, बिल्कुल सही हो गया है हमारा। थोड़ा सा और इसको भून लेंगे। इसमें डालेंगे दही। अभी हमने दही नहीं डाला है, दही डालेंगे इसमें।
कैसा दिख रहा है आपको? आप भी बनाइए और पराठे से खाइए। थोड़ा सा हमने दूध डाला है इसमें। दूध से पानी ना डाल के इसमें आप दूध डालें तो ज़्यादा अच्छा लगता है। और अब खोल कर देखते हैं। तैयार हो चुका है ये देखिए आप, बिल्कुल तैयार है। अब खाएँगे। आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो आप आप भी बनाइए वो बनाकर बताइएगा आप हमें कमेंट्स में कैसा लगा खाने में। बहुत ही अच्छा बना था और बहुत ही अच्छा लगता है ऐसा बना हुआ।